नमस्कार, आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे plant pathology की कुछ टर्मिनोलॉजीज और plant pathology का बेसिक पढ़ने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार plant pathology होता क्या है और plant pathology से संबंधित जितनी भी आपकी समस्या हो सकती है उसका मैं निराकरण कर सकता हूँ। तो आइए स्टार्ट करते हैं। What is the plant pathology. देखिए, plant pathology को समझने से पहले मैं आपको प्रैक्टिकली ले जाऊंगा कि पादप रोग विज्ञान क्या है, ये विषय क्या है, एग्रीकल्चर में इसकी महत्ता क्यों है। तो पादप रोग विज्ञान अगर हम बात करते हैं, सीधे खेत में जाते हैं, फील्ड में जाते हैं, तो हम प्लांट को लेते हैं। सबसे पहले किसको लेते हैं? प्लांट को। हमारा प्लांट जो है अगर वो पूरा ग्रीन है, मतलब उसमें कोई समस्या नहीं है। यदि वो आपका हरा पौधा है उसमें कोई समस्या नहीं है, मतलब वो हेल्दी पौधा है। लेकिन अगर आपके पौधे में अगर लीफ में क्लोरोसिस हो जाती है, नेक्रोसिस हो जाती है, पत्ती गलने लग जाती है, मोल्टिंग हो जाती है, या तो जड़ में कोई समस्या हो जाती है, पौधा सूखने लग जाता है। सीधी बात यह है सर कि पौधे में अनियमित कारण होने लग जाते हैं या अनियमित कारणों से पौधे में परिवर्तन होने लग जाता है और पौधा हरा की तुलना में कुछ पीलापन या धब्बेदार या और सारी बीमारियों वो प्रदर्शित करता है। तो यही है कहानी। अगर इस तरह का पौधा आपको दिख जाता है तो वो पौधे में बीमारी लगी हुई है और यही बीमारियों का पता करने के लिए हम plant pathology पढ़ते हैं। समझ गए? तो plant pathology आपको इस तरह से ध्यान रखना है कि अगर आपके पौधे में अगर कोई भी थोड़ी सी समस्या है, समस्या का मतलब क्या है, अगर वो पीला है, हरे के अलावा कुछ भी कैरेक्टर उसमें आ रहे हैं, मतलब उस पौधे में बीमारी है। अब ये बीमारी होती किससे होगी? भैया बीमारी होती तो किसी और से होगी ना, किसी जीव से हो रही होगी या तापमान से हो रही होगी या और किसी कारण से हो रही है। तो इस तरह से plant pathology को हम तीन भागों में बांटते हैं। plant pathology में होने वाले फैक्टर्स को, बीमारी पैदा करने वाले फैक्टर्स जो पौधे में हुए थे ना, पीले वाले, हरे, तो तीन भागों में इसको बांटते हैं। तो सबसे पहले इसको बीमारी को करने वाले जो हमारे फैक्टर है वो तीन तरह के हो सकते हैं। तीन तरह के मतलब बायोटिक, मीजोबायोटिक और एबायोटिक। ये तीन ही कारक है भैया। plant pathology में अगर स्टडी हम करते हैं तो इन तीनों की स्टडी करते हैं। पहला क्या हो जाएगा? Biotic factors, दूसरा Abiotic factors और तीसरा Mesobiotic factors। अब ये बायोटिक क्या है सर? बायोटिक का मतलब है जैविक कारक। जैविक कारक क्या होते हैं? जैविक कारक जिनमें जीव होता है और वो जब पौधे में हानि पहुंचाते हैं, पौधे में बीमारी करते हैं, चाहे वो जड़ में कर रहे हो चाहे स्टेम में कर रहे हो, तो ऐसी बीमारी जो जैविक कारकों से हो सकती है उसे हम बोलते हैं Biotic factors। जैसे आपकी फंजाई है, फंजाई से आपका बैक्टीरिया है, नेमाटोड है, रिकेट्सिया है, माइटोप्लाज्मा है, माइकोप्लाज्मा है, इन एल्गी है, इनसे जो बीमारियां होती है, अब ये तो रूट में करे या स्टेम में करे, ये सारे हमारे Biotic factors होते हैं। लेकिन कई बार पौधे में Abiotic factors से भी बीमारियां देखने को मिलती है, जैसे टेम्परेचर अधिक हो जाने से झुलस जाता है पौधा, टेम्परेचर कम होने से पौधा मर जाता है, नेक्रोसिस हो जाता है, मतलब टिश्यू की मृत्यु हो जाती है, डेड पार्ट हो जाता है, क्लोरोसिस हो जाता है, जिंक की कमी से मतलब न्यूट्रिएंट की कमी से कुछ बीमारियां हो जाती है पौधे में, जैसे जिंक की कमी से खेरा हो जाता है, जिंक की कमी से वाइट बर्ड हो जाता है, बोरॉन की कमी से बहुत सारे न्यूट्रिएंट, बटनिंग जो होती है वो नाइट्रोजन की कमी से होती है, विपटेल बीमारियाँ, ये सब न्यूट्रिएंट से हो रही है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि Abiotic factor वो फैक्टर होते हैं जो किसी न्यूट्रिएंट की कमी से, टेम्परेचर की कमी या अधिकता से, न्यूट्रिएंट की कमी या अधिकता से होते हैं। ये सारे ही हमारे Abiotic factors होते हैं, जिसमें रेनफॉल भी हो गई, फ्रोस्ट हो गया, मतलब इन्वायरमेंटली फैक्टर जितने हैं वो सारे एबायोटिक एजेंट है, Abiotic factors है। अब हम बात करते हैं मीजोबायोटिक। अब मीजोबायोटिक फैक्टर्स क्या है जो पौधों में आ, कुछ चेंजेस लाते हैं। तो मीजोबायोटिक वो जीव होते हैं जिनमें जीवन नहीं है, जो न नॉन लिविंग है न लिविंग है, मतलब जो जैविक और जैविक के बीच के वो बीच के जो है ऑर्गेनिज्म। तो इनमें कौन आता है मीजोबायोटिक में? तो इसमें आते हैं वायरस।